Hello guys, good evening, my name is Dayashankar, you watching pathology knowledge. दोस्तों, आज के इस video में मैं बात करने वाला हूं estradiol की। आज के इस video में मैं आपको बताऊंगा कि estradiol test क्या है, ये हमारी बॉडी में इसका क्या काम होता है, इस टेस्ट को डॉक्टर कब रिकमेंड करते हैं, इसके लिए क्या प्रीकंडीशंस होती हैं, और ये टेस्ट अगर आपका हाई आता है तो क्या प्रॉब्लम होती है और लो आता है तो क्या प्रॉब्लम होती है, और इसका ट्रीटमेंट क्या है, ये सारी जानकारी मैं आपको इस video में देने वाला हूं। तो गाइस बने रहिए मेरे साथ और इस video को लास्ट तक देखिएगा। गाइस बात करते हैं कि estradiol test क्या है। देखिए, estradiol एक हार्मोन्स टेस्ट है, जो एस्ट्रोजन हार्मोन्स होता है उसी का ये एक प्रकार है जिसको E2 भी बोलते हैं। ये महिलाओं में ओवरीज, ब्रेस्ट और एड्रेनल ग्लैंड के द्वारा बनाया जाता है। वहीं ये प्रेगनेंसी के दौरान महिलाओं में जो फैलोपियन ट्यूब होती है उससे भी प्रोड्यूस किया जाता है। अगर बात करें पुरुषों में, तो पुरुषों में ये टेस्टिस और एड्रेनल ग्लैंड से बनाया जाता है। अगर इसके काम की बात करें तो ये महिलाओं में जो जैसे जो जननांग होते हैं, जैसे सर्विक्स हो गया, फैलोपियन ट्यूब हो गया, वेजाइना हो गया, ब्रेस्ट हो गया, ये जो जननांग हैं इनको डेवलप और इनकी ग्रोथ करने में इसका बहुत ही महत्वपूर्ण काम होता है। बात करते हैं कि डॉक्टर आपको इस टेस्ट को कब रिकमेंड कर सकते हैं। ये जब किसी भी महिला या पुरुष में जो जननांग होते हैं वो सही से विकसित नहीं होते या उनके लक्षण सही से नहीं दिखते हैं तो डॉक्टर इस टेस्ट को कराने की सलाह देते हैं। जैसे किसी महिला में इरेगुलर पीरियड है, मतलब अनियमित जो मासिक धर्म है वो टाइम से नहीं आ रहे, तो उस केस में भी डॉक्टर इस टेस्ट को कराने की सलाह दे सकते हैं। या किसी को अबनॉर्मल ब्लीडिंग है, महिला को जो ब्लीडिंग है वो नहीं रुक रही है, तो भी डॉक्टर इस टेस्ट को करा सकते हैं। या किसी का इनफर्टिलिटी का ट्रीटमेंट चल रहा है या किसी का, तो उसका भी डॉक्टर इस टेस्ट को करा सकते हैं। किसी भी लड़का या लड़की को टाइम पे युवावस्था के लक्षण नहीं दिखती हैं। जैसे युवावस्था की एज की अगर हम बात करें तो फीमेल्स में जो एज होती है वो 10 से लेके 15 से 17 साल उसकी इंडिया में जो युवावस्था की एज है उसको माना जाता है। वहीं अगर बात करें पुरुषों में तो पुरुषों में वो आपकी 12 से 18 वर्ष की एज को हम युवावस्था की एज मानते हैं। अगर इस एज के बीच में अगर किसी को लक्षण नहीं दिखते हैं, इसके बाद दिखते हैं या इससे पहले दिखते हैं, तो डॉक्टर इस टेस्ट को कराने की सलाह दे सकता है। वहीं महिलाओं में अगर ओवरीज कैंसर है, ओवरीज ट्यूमर है, तो उसको भी चेक करने के लिए इस टेस्ट को कराया जाता है। और या फिर किसी पुरुषों में आपने देखा हो किसी को गाइनकोमास्टिया की प्रॉब्लम हो जाती है। गाइनकोमास्टिया बेसिकली क्या होता है, जो पुरुषों के जो ब्रीस्ट होते हैं वो महिलाओं की तरह बढ़ने लग जाते हैं, उसके जो टिश्यूज होते हैं वो महिलाओं की तरह उनकी ग्रोथ होने लग जाती है, तो डॉक्टर उस केस में इसको कराने की सलाह देते हैं। अब बात करते हैं कि इसकी प्री कंडीशंस क्या है। देखिए, इस टेस्ट को कराने के लिए कोई प्री कंडीशंस नहीं है। बेसिकली क्या होता है, जो estradiol test होता है ये आपका बदलता रहता है, पूरे मंथ इसका जो लेवल है वो बॉडी में बदलता रहता है। तो उस कंडीशंस में क्या होता है, डॉक्टर महिलाओं को अगर ये सटीक रिपोर्ट के लिए इसको कराने की सलाह देते हैं तो फिर जो पीरियड्स होते हैं उसके सेकेंड या थर्ड डे पे कराने की सलाह देते हैं, जिससे उनको इसका सटीक जो रिजल्ट है वो मिल जाता है। वहीं पुरुष इसको कभी भी करा सकते हैं। तो अब बात करते हैं इसकी रेफरेंस रेंज की, यानी इसकी नॉर्मल वैल्यू क्या है। देखिए, नॉर्मल वैल्यू बेसिकली इसकी पीजी पर एमएल में दी जाती है। अगर आ, मेल्स में इसकी बात करें तो मेल्स में इसकी जो रेफरेंस रेंज है वो 10 से लेके 50 पीजी पर एमएल है, और वहीं महिलाओं में इसको दो कैटेगरी में डिवाइड किया गया है। जैसे पहली कैटेगरी जो महिलाओं में जो मेनोपॉज से पहले की जो महिलाएं हैं, आप पहले समझ लीजिए कि मेनोपॉज क्या होता है। मेनोपॉज बेसिकली वो होता है, मेनोपॉज जब महिलाओं का पूरी तरह से पीरियड्स आने बंद हो जाते हैं उसको मेनोपॉज कंडीशन कहते हैं। उसकी जो एवरेज एज है वो 45 से 55 ईयर्स मानी गई है इंडिया में, तो जिसमें कि जिसके बाद महिलाओं के पूरी तरह से पीरियड्स बंद हो जाते हैं। तो इससे पहले की जो महिलाएं हैं जिनके पीरियड्स आ रहे होते हैं तो उनकी जो रेफरेंस रेंज अगर देखी जाए तो वो 30 से लेके 400 पीजी पर एमएल है, यानी पिकोग्राम पर मिलीलीटर ऑफ ब्लड मानी गई है। वहीं अगर बात करें मेनोपॉज के बाद की महिलाओं में, तो मेनोपॉज के बाद इसका जो लेवल है वो डाउन हो जाता है, तो 0 से लेके 30 पीजी पर एमएल इसका जो लेवल है वो नॉर्मल माना जाता है। अब बात करते हैं अगर ये इसकी नॉर्मल वैल्यू से ये ज़्यादा आता है तो क्या प्रॉब्लम हो सकती है और कम आता है तो क्या प्रॉब्लम हो सकती है। देखिए, इसकी अगर नॉर्मल वैल्यू से अगर इसकी जो रेंज है वो बढ़ी हुई आती है, यानी estradiol का लेवल हाई आता है, तो उसमें बेसिकली महिलाओं को जो प्रेगनेंसी कैरी करने में प्रॉब्लम होती है। क्या होता है बेसिकली जो ये estradiol है ये जो एफएसएच हार्मोन्स होता है उसको दबा देता है, जिसकी वजह से प्रेगनेंसी कैरी करने में महिलाएं असमर्थ होती हैं। और ये ऐसा बेसिकली होता है हाइपरथायराइडिज्म, जो थायराइड की एक कंडीशंस होती है हाइपरथायराइडिज्म, उसके केस में होता है, या फिर पिट्यूटरी ग्लैंड ठीक से काम नहीं कर रही होती है तो उस केस में क्या होता है, ये जो हार्मोन्स का लेवल है वो बढ़ जाता है। अब बात करते हैं कि अगर इसका लेवल कम आता है तो क्या प्रॉब्लम होती है। देखिए, इसका लेवल कम आना मतलब पीसीओडी डिजीज है। पीसीओडी में क्या होता है कि ये जो ओवरीज की जो क्षमता होती है, जो ओवम बनाने की जो क्षमता होती है तो वो ख़त्म हो जाती है, यानी ओवरीज एक तरह से फेल हो जाती है, जिसकी वजह से महिलाओं में प्रेगनेंसी कैरी करने में दिक्कत होती है। अब अगर बात करें कि इसके ट्रीटमेंट की, तो देखिए इसका ट्रीटमेंट बेसिकली आजकल संभव है। हार्मोन्स की थेरेपी चलती है जिससे ये सही हो जाता है। तो गाइस, आशा करता हूँ आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर आपका कोई क्वेश्चन है इससे जुड़ा हुआ तो आप नीचे कमेंट कर सकते हैं, और अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक कर दीजिए। Thank you for watching.